नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम इंजीनियर विनय राय है और आप देख रहे हैं Career Defence School Ambala. दोस्तों, इस नई वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस नई वीडियो में हम लोग बात करेंगे Bhosala Military School नासिक की बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग मिलिट्री में जाने से रिलेटेड आप इंटरेस्टेड हैं, क्योंकि मेरा वीडियो देखने वाले ज्यादातर जो पेरेंट्स हैं वो सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल में जाना चाहते हैं। तो दोस्तों, ये जो स्कूल है वो आपका नासिक महाराष्ट्र में आपको मिलेगा और बहुत ही जबरदस्त स्कूल है। और आपको मैं बता दूं, 1937 से ये स्कूल लगातार चल रहा है और यहाँ पे स्टूडेंट्स को मिलिट्री की ट्रेनिंग दी जाती है, सिर्फ और सिर्फ बॉयज को एडमिशन लिया जाता है। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि आप लोगों को डिफेंस से रिलेटेड आपके जो बच्चे किसी बेस्ट स्कूल में जाए, बेस्ट अपना परफॉर्मेंस दे, अपना 100% दे और किसी अच्छे स्कूल में एजुकेशन ले। तो 1937 में इस स्कूल की स्थापना की गई थी और आप यहाँ पे देख सकते हैं military training, games and sports facilities. और अगर आपको यहाँ का हेल्पलाइन नंबर चाहिए तो आप देख सकते हैं zero two three five three two three zero nine six zero eight पर आप कॉल करके कोई भी जानकारी ले सकते हैं। मंडे टू सैटरडे आपको कॉल कब करना है, सुबह 10 बजे से लेके शाम को 5:30 बजे के बीच में आपको कॉल करना है। तो आज इस वीडियो में आपको बहुत सारी छोटी-छोटी चीजें बताऊंगा। करीब करीब 83 इयर्स पुराना स्कूल है, तो आपको ये चीज अंडरस्टैंड करना है और इसके ऊपर वर्क करना है। और अगर आप एडमिशन से रिलेटेड कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो जैसे एडमिशन प्रोसेस, आपको मैं बता दूं कि जो एडमिशन प्रोसेस है, फॉर्म जो है वो ऑनलाइन निकल गए हैं। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, अप्लाई ऑनलाइन, ऑनलाइन फॉर्म जो है वो निकल चुके हैं और आपको फॉर्म जल्दी से जल्दी आपको अप्लाई करना है। और आपको क्या करना है, अगर आप चाहते हैं तो फिफ्थ क्लास से लेकर के इलेवेंथ क्लास तक अपने बच्चे का एडमिशन करवा सकते हैं और अपने बच्चे को तैयारी करवा सकते हैं। सवाल ये आता है कि इसका एग्जाम कब होता है, तो एग्जाम जो है वो आपका जो एडमिशन टेस्ट होता है वो अप्रैल के लास्ट वीक में या मई के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। फिलहाल आपको क्या काम करना है, आपको जल्दी से जल्दी आपको फॉर्म अप्लाई करना है, एडमिशन के लिए अप्लाई करना है। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर के आने हैं अगर आप एडमिशन करवाना चाहते हैं तो आपके पास टीसी होना चाहिए, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिस भी क्लास में बच्चा पढ़ रहा है उसका मार्कशीट होना चाहिए, जिस भी स्कूल से आप पढ़ करके आ रहे हैं जो आपने फॉर्म अप्लाई किया है वो आपके पास जो अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म होना चाहिए, इसके अलावा स्कूल का कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए और आधार नंबर या आधार कार्ड की फोटो कॉपी होना चाहिए। तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं जो किसी भी स्कूल में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके पास होना चाहिए।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने बेटे का एडमिशन करवाना चाहते हैं तो फिफ्थ क्लास से लेकर के इलेवेंथ क्लास के लिए आप हर साल फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा फोर्थ क्लास में पढ़ रहा है तो फिफ्थ क्लास के लिए, फिफ्थ में पढ़ रहा है तो सिक्स्थ क्लास के लिए, सिक्स्थ में पढ़ रहा है तो सेवेंथ क्लास के लिए। हाँ, आपको ये ध्यान देना है कि टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे उसकी जो फीस है वो कितनी है, सात सौ दस रुपए फीस है। तो application form along with the prospectus will be supply on the payment of सात सौ दस रुपए आपको online debit card, credit card के माध्यम से आपको पेमेंट करना है। अगर आप Bhosala Military School नासिक में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और फॉर्म जो है वो ऑनलाइन निकल चुके हैं। मई के फर्स्ट वीक में आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाता है, हर साल मई के फर्स्ट वीक में। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें फीस स्ट्रक्चर की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, देखिए अगर आपका बजट अच्छा है तो ये स्कूल आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। आप लोगों को भी देखिए अपना दिमाग लगाना है, स्कूल के बारे में पता करना है, स्कूल को अच्छे से विजिट करना है। हम लोग आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करते हैं, बट फिर भी आपको भी जागरूक बनना है। तो Bhosala Military School जो है देखिए फिफ्थ से लेकर के सेवेंथ क्लास की जो फीस, अगर आप फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ क्लास में एडमिशन करवाना चाहते हैं एक लाख पचहत्तर हजार रुपए फीस है। अगर आप एट्थ, नाइन्थ और टेंथ क्लास में अपने बच्चे को पढ़ाना चाहते हैं तो एक लाख अस्सी हजार रुपए फीस है। और अगर इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो एक लाख नब्बे हजार रुपए फीस है। और मैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको साइंस स्ट्रीम मिलेगा, यानी आपको सिर्फ और सिर्फ नॉन मेडिकल स्ट्रीम मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग करवाई जाती है, सिर्फ और सिर्फ एनडीए के लिए बच्चों को तैयारी करवाई जाती है। तो आपका फोकस जो है वो बिल्कुल भी डाइवर्ट नहीं होना चाहिए। आर्मी से रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड ट्रेनिंग करवाई जाती है। और अगर आपका जो बजट है वो एक लाख पचहत्तर हजार रुपए से दो लाख रुपए के बीच में, तो ये स्कूल आपके लिए बेस्ट हो सकता है। और वैसे भी आपको पता है महाराष्ट्र में, बेंगलोर में, ये कुछ ऐसे शहर हैं जो साउथ में बहुत ही जबरदस्त एजुकेशन के लिए जाने जाते हैं, तो आप यहाँ पे जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, अगर आप फॉर्म ऑनलाइन भरना चाहते हैं तो आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर सकते हैं और डायरेक्टली अपने बच्चे का एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे क्लिक करके आप फॉर्म भर सकते हैं। Click here for online form. और अगर आप खुद फॉर्म नहीं भर सकते तो seven four one double nine double nine double two eight पर कॉल करके आप कोई भी जानकारी ले सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है कि आपको देखना है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए चाहिए। अभी अच्छा खासा टाइम है आपके पास, फरवरी का पूरा महीना है, मार्च का पूरा महीना है, तो आपके पास दो महीने का पूरा टाइम है अपना फॉर्म भरने के लिए। एप्लीकेशन प्रोसेस के बारे में बता दिया है, फीस की जानकारी दे दी है, जर्नल रूल्स ऑनलाइन आपके आपको मैंने बता दिया है। तो अगर आप लोग स्कूल विजिट करना चाहते हैं तो आप स्कूल भी विजिट कर सकते हैं।
तो ये जितनी भी छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन है, मेरी कोशिश रहती है कि आप तक ये जो सारी इंफॉर्मेशन है वो सही समय पे आपके पास पहुंच जाए। आप अपने बच्चे को संडे को मिल सकते हो, आउट पास लेकर के आप अपने बच्चे को संडे को बाहर भी ले जा सकते हो। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको समझना है। और अगर हम लोग बात करें एडमिशन प्रोसेस की, तो वो भी मैं बता चुका हूँ, फीस की जानकारी और फीस की जानकारी भी दे चुका हूँ। ऑनलाइन जो आपका एडमिशन प्रोसेस है वो आपको समझना है। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास जो है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको साइंस स्ट्रीम मिलेगा। क्यों साइंस स्ट्रीम मिलेगा? क्योंकि यहाँ पे एनडीए के लिए ट्रेनिंग करवाई जाती है, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ से आपको ट्रेनिंग करवाई जाती है। इसके अलावा सात सौ दस रुपए आपका ऑनलाइन फॉर्म लगेगा। आप ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए उसकी भी सारी जानकारी आपको दे दी गई है। और टेंथ और ट्वेल्थ क्लास में एडमिशन नहीं होता है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा आप स्कूल के बारे में और भी बहुत सारी ऐसी जो जानकारी है, हेल्पलाइन नंबर मैं आपको दे चुका हूँ। यहाँ पे कुछ फोटोज हैं जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ फोटोज हैं जो आपके साथ शेयर की जा रही है, डिफेंस से रिलेटेड कुछ फोटोज हैं जिसके ऊपर आप अपना जो ध्यान है। और यहाँ पे देख सकते हैं अगर आप ऑफलाइन फॉर्म भरना चाहते हैं तो उसकी भी जानकारी आपको दी गई है। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो ऑफलाइन फॉर्म भरते हैं डीडी के माध्यम से, डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से। मैं पर्सनली आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको डीडी के माध्यम से फॉर्म नहीं भरना है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं आपको क्या-क्या जानकारी देनी है। तो ये आपके सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर डीडी के माध्यम से ना भरे, मैं आपको पर्सनली यही सजेस्ट करूंगा, क्योंकि डीडी में बहुत सारी गलतियां हो जाती हैं, कई बार लेट भी हो जाता है। आप ऑनलाइन फॉर्म भरो, सबसे सेफ है, सिक्योर्ड है और आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। ऑनलाइन का जो पैटर्न है वो बहुत अच्छा रहता है, बट मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम से दिखा रहा हूँ। और जो एग्जाम है, एग्जाम जो है वो आप इंग्लिश माध्यम से भी दे सकते हैं, हिंदी माध्यम से दे सकते हैं और मराठी माध्यम से, क्योंकि महाराष्ट्र स्कूल है तो स्टेट बोर्ड के भी बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अप्लाई करते हैं। अगर आपका बजट जो है वो डेढ़ से दो लाख रुपए के बीच में है और आपका जो सपना है वो सिर्फ और सिर्फ एनडीए है, तो Bhosala Military School आपके लिए बेस्ट साबित हो सकता है। टाइम निकालिए और एक बार अपने बच्चों को लेकर के जाइए स्कूल में, विजिट कीजिए। सुबह दस बजे के बाद आप स्कूल में विजिट कर सकते हैं, तो आप विजिट कीजिए। जब आपको सब कुछ परफेक्ट लगता है, जब आपको सारी जानकारी अच्छी लगती है, एग्जाम की जानकारी मैं आपको ये सारी चीजें दे चुका हूँ। यहाँ पे आप एलुमनाई देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो कहाँ कहाँ पे निकल चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बच्चे हैं, कोई लेफ्टिनेंट बन चुका है, कोई कैप्टन बन चुका है, कोई लेफ्टिनेंट कर्नल बन चुका है। आप देख सकते हैं पूरी लिस्ट है, कोई आईपीएस बन चुका है, बहुत बड़ी लिस्ट है, major, lieutenant, captain, major, group captain.
बहुत सारी ऐसी पोस्ट है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ के जितने भी एलुमनाई हैं वो कितने स्ट्रॉन्ग है। ये सारी एक एक बच्चों का नाम दिया गया है। Padma Bhushan lieutenant general retired doctor M L Chhibber. तो ये बहुत सारे ऐसे लोगों की लिस्ट है जो आप चेक कर सकते हैं यहाँ से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Seven four one double nine double nine double two eight पर कॉल करके आप कोई भी जानकारी ले सकते हैं और Bhosala Military School आपके लिए बेस्ट साबित हो सकता है अगर आप एनडीए का सपना देख रहे हैं। इसके अलावा अभी तक अगर आपने स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं भरा है तो वीडियो के नीचे हमारे स्कूल का स्कॉलरशिप फॉर्म मिल जाएगा। एक लाख दस हजार रुपए में बच्चों को पूरे साल डिफेंस की ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाती है। आपको क्या करना है, इस वीडियो को व्हाट्सएप पे शेयर।